हेलो बच्चों, वेलकम टू ASPIRE ACADEMY। मेरा नाम है MKSir। हम लोग अभी जो स्टडी करेंगे वो MoleConcept का lecture नंबर टू होगा। इसमें हम लोग पढ़ेंगे एवोगाड्रोज लॉ, डाल्टन्स लॉ और मोल फ्रैक्शन के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा टॉपिक है। मोल से रिलेटेड काफ़ी सवाल यहाँ से पूछा जाता है। ठीक है, तो आइए हम लोग शुरू करते हैं कि सबसे पहले मोल्स और वॉल्यूम में क्या रिलेशन है एवोगाड्रोज हाइपोथेसिस से। ठीक है, तो इसमें जो पहला जो पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे, पहला जो पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे वो होगा कि एवोगाड्रोज लॉ। तो एवोगाड्रोज लॉ क्या होता है उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो क्या होगा, देखो, according to, according to this law, this law, according to this law, equal moles of any sample of gas contain, contain equal number of molecules, equal number of molecules। ठीक है, और नेक्स्ट पॉइंट याद रखना कि one mole, one mole of any gas, any gas contain 6.023 into ten का पावर 23 मॉलिक्यूल्स। एक मोल कोई भी गैस जो होगा ना वो 6.023 इंटू टेन का पावर 23 के बराबर मॉलिक्यूल्स को कंटेन करेगा। जैसे अब एवोगाड्रोज हाइपोथेसिस या लॉ के अकॉर्डिंग जो हम लोग देखे हैं वो कह रहा है कि अगर मोल्स इक्वल होगा तो मॉलिक्यूल्स भी बराबर होगा, चाहे वो कोई भी गैस हो। तो देखो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स का फॉर्मूला क्या होता है, number of molecules is equal to होता है मोल इंटू एवोगाड्रोज नंबर। अब मान लो कि यहाँ पर एक्स है, वाई है, जेड है, सबके लिए अगर हम मोल लेते हैं कि दो दो है तो सब में मॉलिक्यूल्स कितना होगा, टू इंटू एवोगाड्रोज नंबर के बराबर होगा। ठीक है ना, तो जो भी मोल्स होगा, अगर बराबर मोल्स होगा तो उसमें मॉलिक्यूल्स भी क्या होगा, बराबर होगा। ये हम लोग जानते हैं कि moles into Avogadro's number molecules होता है। और आपको पता है कि इक्वल मोल्स क्या होगा कि बराबर मॉलिक्यूल्स कंटेन करेगा। Equal number of moles of any sample of gas contain equal number of molecules. दूसरा पॉइंट है कि इसमें एक मोल ऑफ किसी भी सैंपल की बात करेंगे तो वो एवोगाड्रोज नंबर के बराबर होगा। इसमें तीसरा और खास बात यह है कि आप इसको याद रखिएगा कि one mole of any gas, One mole of any gas, any gas occupy, occupy the same volume, same volume called, called molar volume, ठीक है, उसको हम लोग कहेंगे मोलर वॉल्यूम और उसको रिप्रेजेंट करते हैं वी एम से, ठीक है। तो ये हाइपोथेसिस है। अब इसको हम लोग आइडियल गैस इक्वेशन से रिप्रेजेंट करते हैं और वहां से हम लोग अलग-अलग कंडीशन के लिए वी एम का, मोलर वॉल्यूम का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। आप इसको नोट कर लीजिए। अब देखो जैसे कि ideal gas equation, ideal gas equation, ideal gas equation होता है PV is equal to nRT। यहाँ पर P है प्रेशर, P प्रेशर है और V वॉल्यूम है। प्रेशर हम लोग मेंटेन करेंगे, मेजर करेंगे किसमें, एटीएम में, और वॉल्यूम लीटर में, ठीक। N मोल्स है, N मोल्स को कहते हैं, और R गैस कांस्टेंट है। R को हम लोग कहते हैं कि यह गैस कांस्टेंट है। इसका वैल्यू होता है 0.0821 litre ATM mole inverse kelvin inverse. R का बहुत सारा वैल्यू होता है, लेकिन हम लोगों को यहाँ पर इसी का इस्तेमाल करना है, ठीक है। T है टेम्परेचर, T को बोलेंगे कि यह टेम्परेचर है। टेम्परेचर को हम लोग हमेशा लेंगे केल्विन में, ठीक है, केल्विन में। अब मान लो कि T इज इक्वल टू अगर x डिग्री सेल्सियस दिए हुआ है तो इसको अगर हमको केल्विन में कन्वर्ट करना है तो उसमें हम लोग 273 ऐड कर देंगे, तो 273 और प्लस एक्स, तो यह क्या हो जाएगा, केल्विन, ठीक है। तो अब यहाँ पर जैसे यहाँ दे रहा है कि PV is equal to nRT है, तो देखो कि for one mole of gas, for one mole of gas, अगर एक मोल गैस की बात करेंगे तो that is N is equal to 1, तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा कि P V is equal to R T। और जब मोल के संख्या एक रहता है तो यहाँ जो वॉल्यूम होगा उस वॉल्यूम को हम लोग मोलर वॉल्यूम कहते हैं। तो मोलर वॉल्यूम क्या हो जाएगा, P V M is equal to R T, ठीक ना। यहाँ से हम लोगों को वी एम निकालना है तो V M is equal to क्या हो जाएगा, आर टी और बाई पी, ठीक है। तो ये हम लोगों का फॉर्मूला है। अब इसी का हम लोग अप्लाई करेंगे अलग-अलग कंडीशन पर मोलर वॉल्यूम निकालने के लिए, और मोलर वॉल्यूम फिर निकाल लेंगे तो हम लोगों को मोल्स निकालना बहुत आसान हो जाएगा। तो देखो आप इसको नोट कर लीजिएगा।
देखो याद रखना पॉइंट नंबर एक कि एट एस टी पी, एस टी पी और इसी को हम लोग कहते हैं एन टी पी, ठीक है। एस टी पी कहने का मतलब है standard temperature and pressure, standard temperature and pressure. और एन टी पी कहने का मतलब है normal, normal temperature and pressure, normal temperature and pressure, ठीक है। अब इस पर याद रखना, इस कंडीशन पर टेम्परेचर जो होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। इसको अगर हम केल्विन में कन्वर्ट करते हैं तो जीरो और प्लस टू सेवेंटी थ्री केल्विन, तो टी का वैल्यू कितना आ जाएगा टू सेवेंटी थ्री केल्विन, ठीक है। और प्रेशर जो होता है, प्रेशर वो वन ए टी एम होता है, ठीक है ना। ये सब कांस्टेंट वैल्यू है। जब क्वेश्चन में अगर आपसे पूछे कि एस टी पी एन टी पी क्या है, तो एस टी पी और एन टी पी पर कैसे हम लोग निकालेंगे कोई भी वॉल्यूम या मोलर वॉल्यूम, तो वहाँ पर आप याद रखोगे कि हमेशा प्रेशर वन ए टी एम होगा और टेम्परेचर टू सेवेंटी थ्री केल्विन होगा। अब यहाँ से मोलर वॉल्यूम वी एम की बात अगर हम लोग करते हैं तो यह कितना हो जाएगा मोलर वॉल्यूम, तो फॉर्मूला होता है आर टी बाई पी, तो आर का वैल्यू zero point zero eight two one और इंटू टेम्परेचर जो होगा वो होगा टू सेवेंटी थ्री और डिवाइडेड बाई प्रेशर वन। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये चूंकि कांस्टेंट वॉल्यूम है, वैल्यू है किसी भी गैस के लिए, तो हमेशा यह फिक्स होगा और इसका वैल्यू होता है twenty two point four litre, ठीक है। अब इसी को अगर मिलीलीटर में कन्वर्ट करना है तो V M is equal to हो जाएगा twenty four, twenty two point four को एक हज़ार से आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो ये हो जाएगा twenty two thousand four hundred millilitre, ठीक है। तो ये एक बेहतरीन फॉर्मूला है, वैल्यू है हम लोगों का। अब यहाँ से मोल निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। जैसे मान लो कि अगर सवाल पूछता है तो क्या लिखेंगे, एट एस टी पी या एन टी पी, ठीक है। या तो आप एस टी पी की बात कर ले या एन टी पी की बात कर ले, तो यहाँ पर मोल्स जो होगा तो मोल्स का फॉर्मूला होता है volume, volume by molar volume, volume upon molar volume, ठीक है। अब यहाँ पर वॉल्यूम जो है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को वॉल्यूम रहने दीजिए और डिवाइड कर लीजिएगा कितना से, twenty two point 22.4 लीटर से, ठीक है। यूनिट हमेशा इक्वल रखेंगे, अगर वॉल्यूम मिलीलीटर में दिया हुआ तो मिलीलीटर वाला इस्तेमाल करेंगे, अगर लीटर में दिया हुआ तो लीटर में इस्तेमाल करेंगे। तो ये यहाँ से मोल निकालने का बहुत ही बेहतरीन इक्वेशन है, कब, एसटीपी पर, ठीक है ना। एसटीपी और एनटीपी पर हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे तो आसानी से हम लोग वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं मोल्स का, ठीक है। इसी तरह से दूसरा एक कंडीशन है कि एनटीपी पर हम लोग इसको कैसे, आरटीपी पर हम लोग इसको कैसे मोल्स निकालेंगे वो देख लीजिए, आप इसको नोट कर लोगे। देखो दूसरा जो कंडीशन है वो है आरटीपी, ठीक है। आरटीपी इसको हम लोग कहते हैं room temperature, room temperature and pressure, room temperature and pressure, pressure, ठीक है, रूम टेम्परेचर एंड प्रेशर। यहाँ पर याद रखना कि टेम्परेचर जो होगा वो 25 डिग्री सेल्सियस होता है, केल्विन में बदलेंगे तो 25 प्लस 273, तो यहाँ से ये आ जाएगा 298 केल्विन, और प्रेशर जो होता है वह 1 एटीएम के बराबर होता है। और हमको चाहिए वीएम, तो वीएम का फॉर्मूला क्या होता है, आर टी अपॉन पी, तो यहाँ से वीएम इज इक्वल टू हो जाएगा, आर का वैल्यू होता है 0.0821 और इंटू टेम्परेचर कितना है तो 298 बाई प्रेशर 1 एटीएम, ठीक है। प्रेशर यहाँ भी 1 एटीएम होगा। तो आरटीपी पर मोलर वॉल्यूम जो होगा वो होता है 24.45 लीटर, या आप इसको मिलीलीटर में बदलेंगे तो वीएम इज इक्वल टू हो जाएगा 24,450 मिलीलीटर, ठीक है। ये हम लोगों का बेहतरीन इक्वेशन है। और यहाँ भी अगर हम मोल्स निकालते हैं तो मोल्स इज इक्वल टू हो जाएगा molar volume, molar volume upon molar volume, क्या हो जाएगा, वॉल्यूम बाई मोलर वॉल्यूम, ठीक है, इसको इस्तेमाल करेंगे। अब देखो मोलर वॉल्यूम कितना है आरटीपी पर, तो आरटीपी पर मोलर वॉल्यूम है 24.45 लीटर, तो हम लोग इसी को मोल फाइंड आउट करने में इस्तेमाल करेंगे। तो मोल इज इक्वल टू हो जाएगा वॉल्यूम अपॉन 24.45। यह कब इस्तेमाल करेंगे, जब कंडीशन हम लोगों को आरटीपी देगा तब, जब रूम टेम्परेचर और प्रेशर की बात करेगा तब हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये आरटीपी और एनटीपी पर, एनटीपी पर याद रखना एनटीपी और एसटीपी दोनों सेम होता है, तो वहां पर मोल निकालना तो वॉल्यूम बाई 22.4 लीटर, और यहाँ आरटीपी पर हम लोग बात करेंगे तो ये हो जाएगा वॉल्यूम अपॉन 24.45 लीटर में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखो, नेक्स्ट है कि वेपर डेंसिटी किसे कहते हैं, ठीक है ना, वेपर डेंसिटी किसे कहते हैं। देखो तो जैसे इक्वेशन हम लोग देखे हैं कि PV इज इक्वल टू क्या होता है, एन आर टी, ठीक है, PV is equal to N R T होता है। अब यहाँ पर एन क्या है, तो एन मोल्स है, एन हम लोग कहते हैं कि यह मोल्स है, तो यहाँ एन के लिए, एन के लिए हम लोग फॉर्मूला वेट कर यूज कर सकते हैं, वेट बाई मोलिकुलर वेट। अगर हम लोग वेट को मान लेते हैं कि W है और मोलिकुलर वेट को M मान लेते हैं, तो यह वैल्यू को अगर हम यहाँ पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, PV is equal to, PV is equal to क्या हो जाएगा बताओ, एन आर टी। तो PV is equal to W by M R T, जहाँ W क्या है, तो W है weight of gas, weight of gas. अब देखो M को हम इधर लाते हैं और V को इधर लेके चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर कि PM is equal to W by V R T, ठीक है ना। तो PM is equal to W by V R T. अब देखो W by V, जैसे डेंसिटी जो होता है, डेंसिटी वो क्या होता है, mass by volume, mass by volume. तो यहाँ W मास है और V वॉल्यूम है, तो मास बाई वॉल्यूम को हम लोग डेंसिटी कहेंगे। तो यहाँ से PM is equal to हो जाएगा डी आर टी, जिसमें M मोलिकुलर वेट है, तो D is equal to क्या हो जाएगा, PM upon R T, ठीक। इसमें देखो R एक गैस कांस्टेंट है, R क्या है, गैस कांस्टेंट है। तो यहाँ अगर प्रेशर और टेम्परेचर को अगर हम कांस्टेंट कर देते हैं तो डेंसिटी जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसका, मोलिकुलर वेट का। तो देखो व्हेन या at constant, at constant temperature and pressure, and pressure density, density of gas, of gas is directly proportional, directly proportional to molecular weight. Density जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा मोलिकुलर वेट का, कि D is directly proportional to M, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जब डेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है M का, तो अगर हम दो गैस की बात करें, फॉर टू गैसेस, अगर दो गैस की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, D one by D two और is equal to M one by M two, ये हम लोगों का फॉर्मूला हो जाएगा। इसी को और हम लोग कहते हैं रिलेटिव डेंसिटी। क्या कहते हैं, रिलेटिव डेंसिटी, याद रखना इसी को कहते हैं। अब इसी रिलेटिव डेंसिटी से हम लोग वेपर डेंसिटी को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो कैसे हम लोग फाइंड आउट करेंगे वो देखो। तो यहाँ याद रखना कि डेंसिटी का रेशियो बराबर होता है मोलिकुलर वेट का रेशियो। तो अब हम लोग वेपर डेंसिटी की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, देखिए कि ये हो जाएगा वेपर डेंसिटी को शॉर्ट फॉर्म में V और D से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यह हो जाएगा density of one gas, density of one gas by density of H2 gas, density of H2 gas, ठीक है। अब देखो चूंकि डेंसिटी का रेशियो बराबर है किससे, मोलिकुलर वेट का रेशियो से, तो हम इसी वेपर डेंसिटी को लिख सकते हैं molecular weight, molecular weight of gas by molecular weight of H2 gas, ठीक है। तो यहां से देखो तो वेपर डेंसिटी का फाइनल फॉर्मूला क्या आ जाएगा, मोलिकुलर वेट अपॉन टू, टू यहाँ पर क्या होगा कि हाइड्रोजन का मोलिकुलर वेट होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको इस्तेमाल करेंगे वेपर डेंसिटी फाइंड आउट करने में। जैसे मान लो कि क्वेश्चन कह रहा है कि the vapour density, the vapour density of COX gas, gas is 70, then find, then find value of X। तब कह रहा है कि अगर वेपर डेंसिटी COX गैस का अगर मान लो कि 70 है, तब कह रहा है कि इसका मोलिकुलर वेट कितना होगा। अब हम लोग यहाँ से जब वेपर डेंसिटी दिया हुआ है तो आसानी से x का वैल्यू निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसका मोलिकुलर वेट फाइंड आउट करेंगे। तो देखो क्या हो जाएगा कि हम लोग जानते हैं कि वेपर डेंसिटी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, मोलिकुलर वेट बाई टू। तो यहाँ से मोलिकुलर वेट निकालना होगा, तो molecular weight is equal to two into vapour density है। वेपर डेंसिटी का वैल्यू कितना है तो 70, तो यहाँ से आ जाएगा 140, ठीक है। अब देखो तो यहाँ पर COX का मोलिकुलर वेट कितना दे रहा है, 140। तो अब यहाँ से देखो COX, तो कार्बन के लिए मास नंबर कितना 12 और प्लस ऑक्सीजन का 16, और इसका संख्या कितना है तो दोनों का इक्वल है, तो x इज इक्वल टू कितना 140। तो अब देखो इसको जोड़ लेंगे तो 28 x is equal to 140, तो x का जो वैल्यू होगा 140 और डिवाइडेड बाई 28, 14 से कैंसिल हो जाएगा 10 टाइम्स में और ये 5 2 टाइम्स में, तो 2 से ही आ जाएगा 5। मतलब इस क्वेश्चन में x का जो वैल्यू होगा वो 5 हो जाएगा। आसानी से इस तरह का प्रॉब्लम हम लोग बना सकते हैं, ठीक है ना। अब चलो वेपर डेंसिटी हम लोग एसटीपी और एनटीपी के लिए एक प्रॉब्लम देख लेते हैं कि एसटीपी और एनटीपी पर आप मोल कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है, या मॉलिक्यूल्स या एटम। तो इसमें कह रहा है, क्वेश्चन है कि calculate the number of oxygen atoms in 11.2 litre at STP. 11.2 litre में एसटीपी पर नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स कितना होगा। ध्यान रखना, जब कभी भी ऑक्सीजन की बात करें या नाइट्रोजन की बात करें तो वहां पर उसका स्टैंडर्ड फॉर्म हम लोग लेते हैं एन टू ओ टू, इस तरह से हम लोग लेते हैं। तो सबसे पहला बात कि इसमें देखो यह कौन सा कंडीशन है, एसटीपी। तो एट एसटीपी, एट एसटीपी, तो एसटीपी पर हम लोग जानते हैं कि मोल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वॉल्यूम अपॉन 22.4। तो इस क्वेश्चन में वॉल्यूम दिया हुआ 11.2 लीटर, तो क्या हो जाएगा 11.2 अपॉन 22.4, पॉइंट से पॉइंट हटा दीजिए, यह कैंसिल हो जाएगा, तो यह अब कितना आ जाएगा वन बाई टू। तो ये हम लोगों का मोल आ गया। अब मोल जब मालूम है तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकल जाएगा। अब देखो तो number of molecules, number of molecules is equal to क्या फॉर्मूला होता है, तो मोल into six point zero two three into ten का पावर ट्वेंटी थ्री, तो मोल है वन बाई टू और into six point zero two three into ten का पावर ट्वेंटी थ्री, ये हम लोगों का मॉलिक्यूल्स हो जाएगा। अब देखो यहाँ कौन सा गैस दे रहा है, ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन जो होगा वह कैसा होगा, O2 के फॉर्म में होगा। तो इसका एटॉमिसिटी की बात करेंगे तो एटॉमिसिटी कितना हो जाएगा, तो दो। एटॉमिसिटी किसे कहते हैं, किसी भी एटम्स में, किसी भी मॉलिक्यूल्स में जो एटम्स की संख्या होगा उसे हम लोग एटॉमिसिटी कहते हैं। तो अब देखो जब मॉलिक्यूल्स आप निकाल चुके हो तो एटम्स आसानी से निकल जाएगा। Number of oxygen atoms, oxygen atoms यह बराबर हो जाएगा वन बाई टू और into six point zero two three into ten का पावर ट्वेंटी थ्री गुना यहाँ एटॉमिसिटी दो है तो आप दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो दो से दो क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर नंबर ऑफ ऑक्सीजन के जो संख्या होगा वो six point zero two three into ten का पावर ट्वेंटी थ्री, ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक अच्छा सवाल है, जब भी, भी एसटीपी और एनटीपी देगा तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट होगा वो है कि मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन किसे कहते हैं, हम लोगों को डाल्टन्स लॉ में मोल फ्रैक्शन का इस्तेमाल बहुत अच्छे से करना है। तो अब देखिए यहाँ फ्रैक्शन की बात करते हैं तो मोल फ्रैक्शन को एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं और यह होता है moles of one component, moles of one component component by total moles, by total moles, इसी को हम लोग मोल फ्रैक्शन कहते हैं। लेट मान लेते हैं यहाँ पर Mixture of, mixture of two gas, two gases A and B, ठीक है, कोई मिक्सचर है उसमें दो तरह का गैस है, एक है ए और एक है बी। यहाँ पर हम मान लेते हैं कि मोल्स ऑफ ए, इसको हम लोग मान लेते हैं कि एन वन है और या एन ए है, और moles of B, moles of B को अगर हम लोग मान लेते हैं कि यह एन बी है, तो यहाँ पर अब mole fraction of A component का मतलब यहाँ पर अगर हम एक्स ए की बात करेंगे तो एक्स ए क्या है, mole fraction of A component, तो X A is equal to हो जाएगा N A upon N A plus N B. क्या हो जाएगा, X A is equal to N A by N A plus N B. Similarly उसी तरह से अगर हम एक्स बी की बात करेंगे तो X B is equal to क्या हो जाएगा, X B is equal to N B divided by N A plus N B, ठीक है, N B X B is equal to N B upon N A plus N B. ये हमारा दो कंडीशन है मोल फ्रैक्शन का। देखो तो one component upon total component, अब इस दोनों को हम सम कर लेंगे तो देखो तो एक्स ए और प्लस एक्स बी यह कितने के बराबर हो जाएगा, तो वन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। देखो यह हमेशा बराबर होगा वन के। देखो ये दोनों वैल्यू रख के आप सॉल्व कर लो, तो लिख लो the, the sum of mole fraction, the sum of mole fraction of all components, all components is, is equal to one, यह हमेशा वन के बराबर होगा। और दूसरा, अगर एक कंपोनेंट के मोल्स के बारे में पूछे तो आप सीधे सीधे बोलना कि वो एक से कम होगा। देखो हमेशा एक वैल्यू को बड़ा वैल्यू से डिवाइड करें, एक छोटा वैल्यू को बड़ा से डिवाइड करें। यहाँ पर देखो moles of one component, moles of one component, component, moles of one component, moles of one component is always, always less than one, हमेशा एक से कम होगा। मोल फ्रैक्शन जो होगा एक कंपोनेंट का वो एक से कम होगा। और सम की बात करेंगे तो वो दोनों आपस में जब भी, भी सम करेंगे तो वो वन के बराबर होगा, ठीक। अब चलो हम लोग बात करते हैं कि डाल्टन्स लॉ किसे कहते हैं। देखो डाल्टन्स लॉ जो होता है ना, यह पार्शियल प्रेशर के लिए रिप्रेजेंट है, ठीक है। तो डाल्टन्स लॉ इसमें हम लिख देते हैं कि यहाँ जो हम लोग स्टडी करेंगे वो पार्शियल प्रेशर के लिए होगा। Dalton's law of partial pressure, partial pressure. एक चीज और याद रखना कि यहाँ जो होगा ना, यह होगा analysis of, analysis of mixture of non reacting gases, mixture of non reacting gases, non reacting gases, ठीक है ना। नॉन रिएक्टिंग गैस के मिक्सचर को हम लोग यहाँ पर स्टडी करेंगे, ठीक है। अब जैसे मान लो कोई इनर्ट गैस है, वो किसी अदर एलिमेंट से बॉन्डिंग नहीं करेगा जेनॉन के छोड़ के, तो उस तरह का जैसे हीलियम और ऑक्सीजन को एक साथ रख देते हैं तो क्या होगा, आपस में बॉन्डिंग नहीं करेगा। तो यहाँ जो भी मॉलिक्यूल्स जो होता है ना, वहाँ पार्शियल की बात कर रहे हैं तो दो कंपोनेंट है। जैसे ये मान लो कि यह कोई गैस है, इसमें हम डाल देते हैं कुछ मॉलिक्यूल्स हीलियम का और कुछ मॉलिक्यूल्स O2 का, तो इसका जो प्रेशर होगा वो अलग और इसका जो प्रेशर होगा वो अलग, ठीक है। तब चलो इसी को हम लोग आगे पढ़ेंगे। देखो तो क्या होता है, according to, according to Dalton's law, according to Dalton's law, the, the partial pressure, partial pressure, pressure is equal to, equal to product of, product of mole fraction, mole fraction and total pressure, mole fraction and total pressure. इसी को हम लोग कहते हैं डाल्टन्स लॉ, कि पार्शियल प्रेशर जो होगा वो मोल फ्रैक्शन और टोटल प्रेशर के मल्टीप्लाई वैल्यू के बराबर होगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि partial pressure, partial pressure, partial pressure is equal to mole fraction, mole fraction and total mole fraction and total pressure, total pressure. अब इसी फॉर्मूला को हम लोग आइडियल गैस इक्वेशन से प्रूफ करेंगे, ठीक है। आइडियल गैस इक्वेशन से प्रूफ करेंगे, ठीक। तो देखो यहाँ पर मान लेते हैं, पहले इसको नोट कर लीजिए। देखो हम लोग मान लेते हैं कि लेट टोटल प्रेशर है टोटल प्रेशर ऑफ गैस, इसको हम लोग मान लेते हैं कि यह पी टोटल है, ठीक है। और moles of, moles of gas A, इसको हम लोग मान लेते हैं कि एन ए है, और मोल्स ऑफ गैस बी मान लेते हैं कि एन बी है। यहाँ पर याद रखना कि मिक्सचर जो हम लोग बना रहे हैं वो किसका किसका है, तो mixture of A and B, ठीक है। यह जो दोनों गैस है वो कैसा है, तो non reacting, non reacting gas है, नॉन रिएक्टिंग गैस, याद रखना यह एक दूसरे से बॉन्ड नहीं बनाएगा। अब देखो कि from ideal equation, from ideal gas equation, तो देखो अगर हम बात ए के लिए करेंगे कि फॉर ए, तो देखो पी ए भी क्या हो जाएगा, आइडियल गैस इक्वेशन जो होता है वो हम लोग किसको कहते हैं, तब P V is equal to N R T को। तो अब ए के लिए अगर हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, पी ए भी और is equal to N A R T, आप इसको इक्वेशन वन मान लीजिए। उसी तरह से अगर हम बी के लिए लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, P B V is equal to N B R T. तो फॉर बी अगर हम लोग बात करेंगे बी के लिए तो क्या हो जाएगा, P B V is equal to N B R T, ठीक है। इसको आप इक्वेशन टू मान लीजिए। एक हो जाएगा P total V is equal to N total, तो एन टोटल के लिए लेंगे एन ए और प्लस एन बी और एन टू आर टी। इसको हम कर लेते हैं इक्वेशन थ्री। टोटल की बात करेगा तो हम लोग क्या करते हैं कि जो भी बात कहेगा उसको हम लोग सम कर देंगे, ठीक है ना, जोड़ लेते हैं। अब यहाँ पर देखो जैसे कि हम लोग क्या करेंगे कि equation one divided by equation three, equation one को हम इक्वेशन तीन से डिवाइड करते हैं। तो इक्वेशन वन क्या है, P A V, P A V by P total V is equal to N A by N A plus N B और into R T by R T. देखो इससे यह कर कैंसिल हो जाएगा, भी से भी कैंसिल हो जाएगा। अब देखो यहाँ जो यह रिप्रेजेंट कर रहा है ये वाला टर्म्स, आप इस पर ध्यान दीजिए, तो N A by N A plus N B है। तो अब इसको एक बार हम लिख लेते हैं कि P A by P total is equal to, इसको हम मोल फ्रैक्शन कहते हैं कि moles of one component by total moles, तो ये हो जाएगा एक्स ए मतलब mole fraction of X component, A com A component. तो यहाँ से अब पार्शियल प्रेशर बराबर क्या हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए और इंटू पी टोटल, ठीक है, क्या हो जाएगा पी टोटल, ठीक है। अब इसी तरह से हम लोग सिमिलरली वर्क करेंगे, क्या करेंगे कि similarly equation equation two divided by three, अगर हम इक्वेशन टू को डिवाइड करते हैं थ्री से तो क्या होगा, v से v कैंसिल, तो P B by P T is equal to N B by N A plus N B, और आर टी आर टी तो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हम लोगों का एक इक्वेशन मिलेगा कि P B by P T is equal to X B. तो यहाँ से आपको पी बी निकालना है तो P B is equal to हो जाएगा X B dot P total. तो ये दो बेहतरीन इक्वेशन है Dalton's law of partial pressure, मतलब किसी भी गैस के पार्शियल प्रेशर का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार टॉपिक है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा वीडियो जो होगा वो होगा कि MoleConcept का तीसरा lecture में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे कि मोलिकुलर फार्मूला, empirical formula और सब एटॉमिक पार्टिकल्स में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कैसे हम लोग फाइंड आउट करते हैं, और उसके बाद किसी भी एलिमेंट का किसी मॉलिक्यूल्स में percentage distribution according to mass कितना होता है, हम लोग उसका कैलकुलेशन सीखेंगे, ठीक है। Thank you for the watching.